Hello everyone, Adani group की अगर हम बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है। एक से एक रिकॉर्ड यहाँ पे Adani Group के द्वारा तोड़े जा रहे हैं। चाहे हम लास्ट ईयर वेल्थ एडिशन की बात करें जहाँ पे गौतम अडानी ने एलन मस्क, जेफ बेजोस से भी ज़्यादा वेल्थ लास्ट ईयर ऐड किया है, या फिर हम जो सबसे अमीर व्यक्ति बनने की बात करें जहाँ पे इनका कंपटीशन मुकेश अंबानी के साथ है, तो यहाँ पे चर्चा में बने हुए हैं। और एक और बहुत बड़ी न्यूज़ Adani Group के लिए है, Adani Group इंडिया का थर्ड conglomerate यहाँ पे बन गया है जिसने 200 बिलियन डॉलर का मार्केट कैपिटलाइजेशन क्रॉस किया है। ये मार्केट कैप जो होता है इसे इस तरीके से आप समझेंगे, जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे Adani Group की सात जो कंपनीज हैं ये मार्केट में लिस्टेड हैं, और मार्केट कैपिटलाइजेशन कैसे डिसाइड होता है। मान लीजिए कोई भी कंपनी है उसके सौ शेयर हैं, एक शेयर की वैल्यू मार्केट प्राइस दस रुपये है, तो ये मार्केट कैपिटलाइजेशन एक हज़ार रुपये इस तरीके से आ गया। तो ये जो भी कंपनीज हम यहाँ पे देख रहे हैं Adani Group की, अडानी पावर है, ग्रीन है, अडानी गैस है, port transmission, Adani Wilmar is there. तो इन जितनी भी ये कंपनियां हैं, सात लिस्टेड कंपनीज हैं, इनके जितने भी शेयर्स हैं उनकी मार्केट वैल्यू को अगर हम शेयर से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये मार्केट कैपिटलाइजेशन जो हमारे पास आ रहा है ये आज की तारीख में 200 बिलियन डॉलर को क्रॉस कर गया है। ये न्यूज़ इस बारे में है, लगभग 15 लाख करोड़ रुपए को ये क्रॉस कर चुका है। और Adani Group ऐसा करने वाला इंडिया का थर्ड conglomerate बनता है। conglomerate का मतलब होता है कि आप मल्टीपल इंडस्ट्री में डील कर रहे हैं। अगर हम Adani Group की बात करेंगे तो आप देखेंगे कि ये आ, आपका गैस के अंदर भी डील कर रहा है ना, रिन्यूएबल में भी है, कमोडिटीज़ के रिगार्डिंग भी है, पावर में है, इंफ्रास्ट्रक्चर में है। तो मल्टीपल इंडस्ट्री में जब हम डील करते हैं तो उसके लिए conglomerate वर्ड यूज़ किया जाता है। मार्केट कैपिटलाइजेशन हमने डिस्कस किया है। अगर इसको कंपैरिजन करते हैं tata या reliance से, तो tata ग्रुप का मार्केट कैपिटलाइजेशन आज के टाइम पे 300 बिलियन डॉलर के ऊपर है। तो यहाँ तक की दूरी पार करने के लिए अभी अडानी को काफ़ी टाइम लगेगा। लेकिन अगर Adani Group को कंपैरिजन किया जाए reliance से तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पे हो जाएगी। दोनों की इंडिविजुअल लेवल पे अगर आप नेटवर्थ देखोगे तो दोनों के अंदर टक्कर की फाइट चल रही थी और अडानी अभी आगे निकल गए थे, मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ दिया है। इंडिया के सबसे रिच पर्सन, सबसे अमीर आदमी बन गए हैं, इवन एशिया के भी सबसे अमीर आदमी बन गए हैं। तो यहाँ पे अगर हम ग्रुप की बात करें, इनकी इंडस्ट्रीज़ की अगर यहाँ पे बात की जाए, पूरे ग्रुप को डिस्कस करें तो ये 237 बिलियन ये reliance का मार्केट कैप है और यहाँ पे 201 बिलियन पे ये पहुँच चुका है अडानी का। तो बड़ा इंटरेस्टिंग होगा देखना। आ, पूरे इशू को डिटेल में देखते हैं कि Adani Group इतना एक्सीलेंट क्यों परफॉर्म कर रहा है, क्या फंडामेंटल रीजंस हैं, या फिर यहाँ पे आ, बिल्कुल इसकी हवा बनाई जा रही है, या वाकई में कोई फंडामेंटल रीजंस यहाँ पे इसकी ग्रोथ में दिखाई देते हैं, क्यों इन्वेस्टर इतना ज़्यादा यहाँ पे प्रीफर कर रहे हैं, what is the reason of Adani's growth story. आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले this is a brief introduction about me. My name is Rahul Bhardwaj. मेरा टेलीग्राम चैनल है जिस पे आपको इसके पीडीएफ प्राप्त होंगे। इसके अलावा आप pathfinder को इसी तरह के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। Unacademy के साथ आप जुड़ सकते हैं जहां पे आपको वन पॉइंट सॉल्यूशन मिलता है पूरी प्रिपरेशन का, live classes, doubt solving, complete study material, test series, ये सारे रिसोर्सेज एक प्लेटफॉर्म पे आपको मिल जाते हैं। सब्सक्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। अभी कुछ ऑफर्स हैं, इनका आप बेनिफिट ले सकते हैं। Make sure you are using the code R B live to get maximum discount and personalised guidance. इसी के साथ आप Prelims के लिए Unacademy की टेस्ट सीरीज के साथ भी जुड़ सकते हैं, जहां पे आपको अपनी वीक एरियाज़ को आइडेंटिफाई करने का मौका मिलता है, उस तरीके से आप इंप्रूव कर सकते हैं। थ्री थाउजेंड और फोर थाउजेंड की फ़ीस के साथ छः महीने और एक साल के लिए ये आपको अवेलेबल हो जाती है। Adani Group की अगर हम चर्चा करें तो शुरुआती दौर में कमोडिटीज़ से इन्होंने स्टार्ट किया नाइनटीन एटीज़ के अंदर, फिर धीरे धीरे अपने बिजनेसेस को एक्सपेंड करने की शुरुआत यहाँ पे की। एनर्जी में ये आए, एयरपोर्ट्स हैं, पोर्ट्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के अदर सेगमेंट्स हो गए, रोड हो गया, हर जगह पे ये अपनी उसको एक्सपेंड करते हैं। अगर हम बात करें तो ये लार्जेस्ट पोर्ट ऑपरेटर है आज की तारीख में। इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी ज़्यादा ये यहाँ पे ग्रो कर रहे हैं। काफ़ी सारे नए सेक्टर जैसे रिन्यूएबल एनर्जी है, वहाँ पे इन्होंने इन्वेस्ट किया है। तो रिन्यूएबल एनर्जी जो है इसे फ्यूचर माना जा रहा है एनर्जी का, और इस तरह की जो सनराइज इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पे ग्रोथ रेट बहुत फास्ट होती है, रिटर्न बहुत सारे होते हैं, तो उस सेक्टर में सनराइज इंडस्ट्री में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो डेफिनेटली उनको यहाँ पे बेनिफिट मिल रहा है। और यही रीज़न हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा कि Adani Group जो इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा है उसके पीछे रीज़न क्या है। एनालिस्ट यहाँ पे कहते हैं कि रीज़न ये है, एक तो इन्होंने जो एक्सपेंशन किया है, अपने आप को डाइवर्सिफाई किया है, और जो डाइवर्सिफिकेशन है इनका बहुत स्ट्रेटेजिक रहा है। इन्होंने जो फ्यूचर एस्पेक्ट है उसको ध्यान में रखते हुए वहाँ पे इन्वेस्ट किया है और इनके फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रॉन्ग है। इससे क्या मतलब है, देखिए अगर हम अडानी पोर्ट की बात करें तो ये इसने अभी तक का हाईएस्ट एवर कार्गो हैंडल किया है। पोर्ट के अंदर ये अपने आप को एक्सपेंड कर रहा है। अभी रिसेंटली वेस्ट बंगाल में भी चर्चा चल रही है। अडानी टोटल गैस ये जो फ्यूचर के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल के चार्जिंग स्टेशन है वहाँ पे अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा रहा है। ऑलरेडी इसने अहमदाबाद में अपना पहला लगा लिया है, पंद्रह सौ और चार्जिंग स्टेशन ये लगाएगा और फ्यूचर में इन्हीं की रिक्वायरमेंट रहेगी। इसी तरह से आप देखेंगे ग्रीन हाइड्रोजन पे ये वर्क कर रहा है adani green जो है फ्यूचर जो एनर्जी का है वहाँ पे ये इन्वेस्ट कर रहे हैं। अडानी एंटरप्राइज को देखेंगे, इसके फंडामेंटल्स बड़े स्ट्रांग है। यहाँ पे इनका जो एक्सपेंडिचर लगभग पचपन हज़ार करोड़ का है, उसमें से भी ये अगले पाँच साल में चौंतीस हज़ार करोड़ रुपए रोड कंस्ट्रक्शन पे खर्चा करेंगे। इंडिया एक उभरती हुई इकोनॉमी है, वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर हमें चाहिए और इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए अगर कोई भी कंपनी यहाँ पे आगे आती है तो डेफिनेटली उसको फ्यूचर में बहुत सारा मार्केट रहेगा, उसके पास ग्रोथ का पोटेंशियल होगा और यहीं पे अडानी को बेनिफिट मिल रहे हैं। अडानी पावर की बात करें तो अभी बहुत अच्छी चीज़ें हुई हैं। अगर हम देखते हैं कि इसके फाइनेंशियल्स काफ़ी स्ट्रांग है, जनरली पावर सेक्टर के अंदर डेट का एक बहुत बड़ा इशू रहता है और काफ़ी सारे इसके ड्यू राजस्थान गवर्नमेंट से इसको वापस मिल रहे हैं, तो हर चीज़ यहाँ पे इनकी पॉजिटिव हो रही है। रीज़न इज़ दैट कि इनके फंडामेंटल्स बड़े स्ट्रांग है और ग्रोथ जो प्रॉस्पेक्ट है इन्वेस्टर को वो दिखाई दे रहा है कि फ्यूचर में जो ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए इतने ज़्यादा रिटर्न हमें देखने को मिल रहे हैं अडानी के जितने भी शेयर्स हैं। जैसे अडानी विलमार अभी फरवरी में ये लिस्ट हुआ और ये एक तरह से मल्टी बैगर माना जा रहा है। आप देखोगे बहुत ज़्यादा, आई थिंक टू फोर्टी के समथिंग हुआ था और ये अभी छः छः सौ तक पहुँच गया, अभी थोड़ा नीचे आया है, लेकिन बहुत अच्छी ये ग्रोथ यहाँ पे दिखा रहा है। क्योंकि आप देखेंगे विलमार जो कि सिंगापुर की एक कंपनी है, उनके साथ इन्होंने ये वेंचर किया।
और रशिया यूक्रेन वार के बाद में हम देख रहे हैं कि सोया जो सनफ्लावर ऑयल है उसकी डिमांड सप्लाई डिसरप्ट हुई है, क्योंकि 80% सप्लाई रशिया यूक्रेन से आ रही है। तो डेफिनेटली जो डाइवर्जन होगा वो इन्हीं की तरफ होगा और ये सारी चीज़ें ये प्रोवाइड कर रहे हैं, तो डेफिनेटली इनको बेनिफिट यहाँ पे मिल रहा है। इसी तरह से जितनी भी कंपनीज़ हैं, ये आपकी सात कंपनीज एनलिस्ट हैं, इनमें से पांच कंपनियों का जो मार्केट कैप है एक लाख करोड़ से ऊपर है। और अगर हम बात करें विलमार का, ये भी जल्दी ही एक लाख करोड़ को क्रॉस कर जाएगा। तो बड़े ही स्ट्रांग फंडामेंटल के साथ ये कंपनियां बहुत ही आउटस्टैंडिंग ग्रोथ शो कर रही हैं। इनके शेयर में जिस तरह का उछाल है, इसी वजह से हमने देखा कि लास्ट ईयर जो गौतम अडानी है, इनकी जो नेटवर्थ है उसमें पचास बिलियन के आसपास का इजाफा हुआ और ये काफ़ी ज़्यादा है जेफ बेजोस और एलन मस्क जैसे लोगों से, जो कि टॉप बिलियनर हैं। और यही रीज़न रहा कि इतनी तेज़ी से जब इनकी नेटवर्थ बढ़ रही थी, यहाँ पे कंपैरिजन क्रिएट किया गया कि मुकेश अंबानी जो इंडिया के सबसे अमीर इंसान हुआ करते थे, इनसे अडानी एक बार आगे निकले, फिर पीछे हुए। लेकिन एट प्रेजेंट अगर हम देखते हैं फोर्ब्स का ये बिलियनर इंडेक्स देखते हैं आज की तारीख में प्रेजेंट डेट डेट में अगर हम देखेंगे तो गौतम गौतम अडानी जो हैं ये मुकेश अंबानी से काफ़ी आगे निकल गए हैं। तो ये आप देखेंगे इनकी पोजीशन एट्थ पे है और टोटल जो इनका नेटवर्थ है हंड्रेड एंड थर्टीन बिलियन है। ओके, और ये कुछ महीने पहले ये 80 के अराउंड ही घूम रहे थे, तो बड़ी तेज़ी से ये इनका इंक्रीज हो रहा है। The reason lies in the fact कि इनकी जो कंपनीज हैं बहुत ही आउटस्टैंडिंग ग्रोथ शो कर रही हैं, उनके फंडामेंटल्स स्ट्रांग है और अंबानी से ये यहाँ पे आगे निकले हैं जहाँ तक हम नेटवर्थ की बात करें। उसके अलावा अगर ओवरऑल पर्सपेक्टिव में देखा जाए कि क्या reliance और tata जैसी कंपनियों को ये पीछे छोड़ सकते हैं, तो देखिए reliance के काफ़ी क्लोज है, टू थर्टी सेवन का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, अडानी का दो सौ एक है। आने वाले टाइम में डेफिनेटली काफ़ी क्लोज फाइट रहेगी, लेकिन tata अभी काफ़ी दूर है, है ना, two thirty seven, three twenty seven के साथ। But this is again a very good sign for Adani group कि इस तरीके से वो ग्रो कर रहे हैं, फ्यूचर एस्पेक्ट के हिसाब से सनराइज सेक्टर में इन्वेस्ट कर रहे हैं और बहुत अच्छी ग्रोथ शो कर रहे हैं। तो this is a overall good thing. PDF इस सेशन का आप यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा Unacademy से जुड़ सकते हैं, जहाँ पे आपको वन पॉइंट सॉल्यूशन मिलता है अपनी पूरी प्रिपरेशन का। सब्सक्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, अपनी नीड के अकॉर्डिंग प्लान चूज कीजिए। Use the code R B L I to get maximum discount and personalise guidance. कैसे आप Plus को एफिशिएंटली यूज़ कर सकते हो, कोई भी इशूज़ अगर आपको फेस होते हैं। इसके अलावा आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, जहाँ पे आपको पर्सनल मेंटर मिल जाते हैं, लाइव मेंटरशिप के बेनिफिट मिल जाते हैं। ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए भी आप जा सकते हैं, एक साल की फीस ऑप्शनल की ट्वेंटी फोर थाउजेंड है। किसी भी सब्सक्रिप्शन को आप लेते हैं तो Unacademy पे जो भी कोर्सेज हैं वो सारे आपके लिए फ्री हो जाते हैं, सभी एजुकेटर के सभी कोर्सेज जीरो परसेंट ई एम आई के साथ जा सकते हैं। नए बैचेस तेरह तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं, इनमें आप एनरोल करके अपना सिलेबस पूरा कर सकते हैं। हर संडे आपका फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके अलावा pathfinder की करंट अफेयर सीरीज है जो हर सैटरडे शाम को पाँच बजे इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Unacademy store Riddhi Siddhi circle Jaipur पे ओपन हो रहा है, इसके लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यहाँ पे भी अगर आप जयपुर आसपास एरिया में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इंटरव्यू के लिए अगर आप अपीयर कर रहे हैं, मॉक इंटरव्यू Unacademy कंडक्ट करा रहा है, यहाँ पे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। That's all, don't forget to like, share, subscribe. All the best, have a great day.